नमस्कार दोस्तों, मैं हूं amber sharma, फिल्म मेकर और फोटोग्राफर, और आज आपके साथ फिर उपस्थित हैं Dastaan Season 2 में एक और नई कहानी लेके। कहानी के साथ साथ एक डिटेल्स भी इसमें देंगे। और कहानी शुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहता हूं, जैसे कि सब जानते हैं इस समय कोरोना का इफेक्ट है, तो घरों में रहें, सुरक्षित रहें। दूसरी तरफ इसी कोरोना से जुड़ी हुई एक और आपको मैं अपडेट देता हूँ कि एक वसीम खान हैं जिन्होंने मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज किया, और वसीम खान उदयपुर के हैं और वो एक हिस्ट्री शीटर है as per the site of police, Rajasthan police की जो साइट है उस पर उनका लिखा हुआ है हिस्ट्री शीटर। और ये बात वसीम खान ने मुझे खुद व्हाट्सएप पे कही कि मैं एक हिस्ट्री शीटर हूँ, लेकिन मैं अब ये लाइन छोड़ चुका, मतलब मैं क्राइम बिल्कुल छोड़ चुका हूँ और मेरा एक होटल का बिजनेस है और मैं इस समय कोरोना के लिए जो नीडी लोग हैं उनकी सहायता कर रहा हूँ। तो वसीम खान ने मुझे अपनी कुछ फ़ोटोज़ भेजी, जैसे मैंने किसी एक episode में रिक्वेस्ट की थी कि आप किसी की भी सहायता करते हैं तो आप हमें अपनी फ़ोटोज़ भेजिए, हम उनको दिखाएंगे। तो वसीम खान ने जो भी आसपास के जो लोग हैं तो उसमें राशन दिया है और आप फ़ोटोज़ तो देख रहे हैं। तो इस समय जो कोरोना है, कोरोना से सबको मिलके ही लड़ना है, सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखना है। और जो ये वसीम खान है, इन्होंने एक प्रयास किया। तो मैं हमेशा सही को सही कहता हूँ, गलत को गलत कहता हूँ। तो मुझे ये लगा कि ये स्टोरी आपको बतानी चाहिए, ये वाक़या आपको बताना चाहिए कि वसीम खान जो एक हिस्ट्री शीटर है वो भी एक आगे बढ़ के आया और वो कहता है कि मैंने क्राइम की दुनिया छोड़ दी है और लोगों की मदद करनी शुरू की। ये वाक़या मैंने सोचा आपके साथ शेयर किया जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। आज की जो कहानी है वो मुंबई माफिया से रिलेटेड है और ख़ासकर dcompany से। dcompany से इसलिए मैं कहूँगा कि जब हम सीज़न वन अपनी तैयारी कर रहे थे माफियाज के ऊपर, जब हमने एक टीवी सीरियल नार्कोस की तरह बनाने की सोची सोची थी और सोचा था कि सेकंड सीज़न में हम ये दिखाएंगे कि वो इंटरनेशनली कैसे हुए और उसके पीछे यूएस अमेरिका कैसे पॉलिटिकल प्रेशर लगाता है और इनके बिजनेस ख़त्म करता है, ये सेकंड सीज़न में हमें दिखाना था। तो फर्स्ट सीज़न की जो कहानियाँ थी वो आपने सुनी, जो टीवी पे नहीं आई वो हमने आपको एक मौखिक रूप से, मतलब कि वर्बली आपको सुनाई, जो आपने पसंद भी की और पचास episode वो उन कहानियों के हुए। अब सीज़न टू में बैठे हैं। तो सीज़न टू में हमने dcompany को दिखाया था कि कि वो किस तरीके से अपने आप को ग्लोबली करते हैं। अगर मैं आपको थोड़ा सा स्टार्टिंग से बताता हूँ कि dcompany हमेशा एज अ स्मगलर कहा गया, dcompany को एक स्मगलर के रूप में कहा गया, लेकिन 93 बॉम्ब ब्लास्ट के बाद उनको एक टेररिस्ट का एक आ, कहा गया। तो आ, लेकिन आ, छोटा शकील ने हमेशा अपने एक इंटरव्यू में कहा है कि हमारा 93 बॉम्ब ब्लास्ट से कोई लेना देना नहीं है, और छोटा शकील ने ये भी कहा है कि 93 बॉम्ब ब्लास्ट में मेरा नाम कहीं चार्जशीट में नहीं है। दूसरी तरफ मुझे एक और किस्सा याद आता है कि जब 93 बॉम्ब ब्लास्ट के बाद I think 94 में राम जेठमलानी को दाऊद इब्राहिम ने लंदन में फ़ोन किया था और ये कहा था कि मैं सरेंडर करना चाहता हूँ क्योंकि मेरा इसमें कोई लेना देना नहीं है। और उसके बाद इंडियन गवर्नमेंट ने ये कह दिया था कि नहीं, हम किसी को आ, कोई विशेष सुविधा नहीं देंगे, वो क्रिमिनल क्रिमिनल होता है। और वो सरेंडर का जो दाऊद इब्राहिम का रिक्वेस्ट था वो डिनाई कर दिया इंडियन गवर्नमेंट ने। दूसरी तरफ ये एक किस्सा है, लेकिन आगे मैं बढ़ता हूँ तो जब dcompany इंटरनेशनली हो रही थी और 86 87 के आसपास दुबई पहुंची थी और इन्होंने अपना स्मगलिंग का बिजनेस दुबई से स्टार्ट किया था और काफ़ी स्मगलिंग होती थी। अब आते हैं बात की अब इन्होंने बिजनेस क्या किया। यूएस ने यूएस ने 99 में एक एक्ट लेके आया, वो था Kingpin Act, और वो काफ़ी पुराना एक्ट था, उसको लॉ बनाया 1999 में। तो ये जो Kingpin Act है ये है क्या? इसमें यह है कि वर्ल्ड वाइड जितने भी किंग पिन हैं जो कि किसी भी प्रकार से इलीगल एक्टिविटीज़ में जुड़े हुए हैं, चाहे वो आर्म्स डीलिंग हो, चाहे वो नार्कोटिक्स हो, चाहे वो लैंड ग्रैबिंग हो, या किसी भी, या फिर वो इकोनॉमिकल crime हो, वो किसी भी तरीके का crime हो, वो जो है उसको रोकने के लिए Kingpin Act बना। अब आते हैं dcompany में सबसे एक ख़ास आदमी की, वो है दाऊद के छोटे भाई anees ibrahim की। anees ibrahim कभी भी जो है आ, आपका लाइमलाइट में नहीं रहा, कभी भी वो मीडिया में नहीं आया। अगर जैसे दीपक शर्मा ने एक फ़ोन कॉल की थी जो मैंने एक episode में आपको सुनाई भी थी, उसमें भी दीपक को ये बोला था anees ibrahim ने कि मैं मीडिया से दूर रहता हूँ, मुझे लाइम मुझे इस सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, मैं छोटा शकील से तुम्हारी बात करवा दूँगा। तो anees ibrahim शुरू से बिज़नेस में ही रहा और शायद दाऊद इब्राहिम ने हमेशा अनीस को एक Legal business का फेस बना के रखा। अब एक और चीज़ आती है, जब 2014 में मोदी प्रधानमंत्री बने और 2015 में बराक ओबामा इंडिया आ रहा था, तो बराक ओबामा ने कहते हैं कि इंडिया को प्लीज़ करने के लिए दाऊद इब्राहिम की कुछ एसेट फ्रीज किए थे। उसमें से वो एसेट क्या था? एसेट था एक paper mill, Mehran paper mill, जो कि 1987 में रजिस्टर्ड हुई लाहौर में। और इस समय आप वो स्क्रीन पे एक स्क्रीनशॉट भी देख रहे हैं, फ़ोटो देख रहे हैं। ये pakistan की वेबसाइट है जहाँ पे आप कंपनीज के डाटा सर्च कर सकते हैं कि ये कंपनी कब इनकॉर्पोरेट हुई। तो mehran paper mill जो है as per the Pakistan website वो लाहौर में 1987 में इनकॉर्पोरेट हुई, लेकिन उसमें कहीं किसी डायरेक्टर का नाम नहीं आ रहा है। लेकिन 2015 में यूएसए ने Kingpin Act के तहत एक सैंक्शन दी थी। यूएस ने 2015 में एक Kingpin Act के तहत इस प्रॉपर्टी को जो है दाऊद इब्राहिम के छोटे भाई anees ibrahim, जिसको साइड में हाजी anees ibrahim भी लिखा है, और Aziz Moosa, Aziz Moosa भी एक Most Wanted है एज पर दी सीबीआई की वेबसाइट के तहत, और वो टेररिज्म यानी कि 93 बॉम्ब ब्लास्ट का अक्यूज्ड है Aziz Moosa. इन दो लोगों का नाम mehran paper mill में दिया है। दूसरी तरफ ये अकॉर्डिंग टू यूएसए ये जो प्रॉपर्टी है mehran paper mill, ये anees ibrahim और Aziz Moosa की है। दूसरी तरफ एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि इसमें जो ये लिस्टिंग है, तो जब आप बिजनेस लिस्ट करते हैं तो कुछ साइट्स पे आप जो है अपनी बी टू बी जो साइट्स होती हैं उस पे आप अपनी कंपनी की लिस्टिंग कर देते हैं। तो उसमें जब कंपनी में लिस्टिंग हुई बी टू बी साइट, जैसे अलीबाबा हो गया या कोई भी एक्स वाई जी जो बी टू बी की है, यानी बी टू बी यानी बिजनेस टू बिजनेस जो वेबसाइट होती हैं, उसमें जो है लिस्ट किया गया, उसमें भी जो नाम दिया गया कॉन्टैक्ट पर्सन, वो दिया गया anees ibrahim का। और anees ibrahim को ही एक लीगल फेस माना गया, जो क्राइम से अलग रखा गया। कहते हैं कि anees ibrahim को क्राइम से अलग रखा गया, एक फेस दिखाया गया वाइट बिजनेस करने के लिए। इसमें जो मेन व्यक्ति है जिसने mehran paper mill को दाऊद इब्राहिम से एसोसिएट माना, वो है जॉन स्मिथ। नाइनटीन, सॉरी, 2015 में जॉन स्मिथ जो है एक्टिंग डायरेक्टर था office of foreign asset control का। तो जैसे अ, मैंने बताया Kingpin Act जो है 1999 का, उसमें क्या है कि जितने भी लोग वर्ल्ड वाइड Most Wanted हैं उनकी प्रॉपर्टी सीज करने का अधिकार है दुनिया, दुनिया भर में। प्रॉपर्टी सीज के साथ साथ उनके साथ जो लोग जुड़े हुए हैं, अ, उनकी प्रॉपर्टीज भी सीज करने का अधिकार है। ये उनका एक एक्ट है। और जॉन स्मिथ उस समय एक्टिंग डायरेक्टर थे office of foreign asset control के, जिन्होंने ये सैंक्शन दी थी mehran paper mill के ऊपर कि ये जो है दाऊद इब्राहिम के छोटे भाई अनीस और उसके पार्टनर Aziz Moosa की है। दूसरी तरफ ये कंपनी जो है mehran paper mill, ये इंडोनेशिया से अपना बहुत सारा पेपर मंगवाती थी, मतलब कि रॉ मटेरियल मंगवाती थी। और उसका मैं एक लिस्ट आपको दे रहा हूँ कि एक डॉक लिस्ट है, जो शिप चलते हैं, जो शिप में जो सामान लोडिंग होती है उनकी एक डॉक लिस्ट होती है। तो उसमें आप देखेंगे कि एक एड्रेस दिया हुआ है कि जो सामान है वो कहाँ से है, और सामान जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है आपका इंडोनेशिया से, जो इम्पोर्टर है वो mehran paper mill pakistan दिखाया है और उसमें टोटल वेट लिखा है, कितने वेट्स, कितने वेट का है और क्या-क्या चीज़ें हैं इसमें। तो ये जो कंपनी है mehran paper mill, इसको यूएसए ने दाऊद इब्राहिम का माना। और फिर जब इंडिया बराक ओबामा आ रहा था तो लोगों को लगा कि ये एक तरीके से गिफ्ट है इंडिया को दाऊद इब्राहिम के खिलाफ। इस स्टोरी में यह है कि दाऊद इब्राहिम एक वाइट बिजनेस में चला गया, anees ibrahim वाइट बिजनेस का फेस रहा। लेकिन मुझे ये ताज्जुब होता है कि क्योंकि ये कंपनी जो है 1987 में लाहौर में रजिस्टर्ड हुई थी और as per the corporate affairs की जो साइट है uh, pakistan की, उसके अकॉर्डिंग। लेकिन मुझे ये ताज्जुब होता है क्योंकि 97 में, सॉरी 87 में दाऊद इब्राहिम वॉज इन दुबई, और या तो ये कंपनी पुरानी रजिस्टर्ड थी जिसको दोबारा ख़रीदा गया, क्योंकि बहुत सारी कंपनीज होती है रजिस्टर्ड होती है बहुत पहले लेकिन कम बिजनेस करती हैं, तो अगर उसका नाम अच्छा है या कुछ उसमें इन्वेस्टमेंट और लोग कर देते हैं तो वो कंपनी उसको ख़रीद लेते हैं। तो हो सकता है कि mehran paper mill बाद में जो है इन दाऊद इब्राहिम ने anees ibrahim को ख़रीद के दी हो बिज़नेस करने के लिए, और ये लोग दुबई बैठ के आपका बिज़नेस संभालते हों वाइट का पेपर मिल का। और अमेरिका ने इसको ये भी माना कि इसके पीछे जो है ये सिर्फ एक फेस है, लेकिन जो शिपमेंट्स चलते हैं इस पेपर मिल के वो जो उस प्रकार से चलते हैं कि इसमें कुछ इलीगल एक्टिविटीज़ के लिए। तो खैर ये एक डिटेल थी, एक episode था कि इंटरनेशनल का। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये episode पसंद आया होगा, नई डिटेल्स आपको दी हैं। और साथ ही साथ मैं ये कहूँगा कि कोरोना का टाइम है, बचे रहे, सुरक्षित रहे, और लॉकडाउन मुझे लगता है कि बढ़ेगा, अगर बढ़ेगा तो भी आप घर में रहें, और जब लॉकडाउन हट जाए तो ये नहीं समझिएगा कि कोरोना ख़त्म हो गया है, ये बिल्कुल मत सोचिएगा, क्योंकि कोरोना अभी नहीं ख़त्म हुआ है। लॉकडाउन अगर ख़त्म भी हो जाए तो सोशल डिस्टेंसिंग और सब चीज़ों की ध्यान रख के आप अपने आप को सुरक्षित रखिएगा। तो चलिए अब मैं लेता हूँ आपसे विदा, मिलते हैं अगले episode में।